हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bitcoin duniya में। मैं संजय वर्मा। दोस्तों, आप लोग देख रहे होंगे पिछले कुछ महीनों से SEC, the US Security and Exchange Commission के द्वारा जितने भी crypto companies हैं, Crypto फर्म है और उन फर्मों को लाइसेंस देने वालों पे अपनी कार्रवाई तेज कर दी है। जैसे 9 फरवरी को Kraken exchange के द्वारा जितने भी अमेरिकी कस्टमर हैं उनको स्टेकिंग सेवा बंद कर देना, 10 फरवरी को Nexo Capital जो कि एक Crypto lending प्लेटफॉर्म है उस पर जितने भी अमेरिकी कस्टमर हैं उनको yield bearing earn interest product सेवा बंद करना, 13 फरवरी को Paxos के द्वारा ये अनाउंसमेंट करना कि वो busd को मिंट करना बंद कर देगी। और एक अभी news निकल के आई है कल के डेट में, all crypto ATM firm in UK are illegal. तो ये SEC के द्वारा क्यों किया गया है, क्या कारण रहा है उसके पीछे, आगे SEC की प्लानिंग क्या है, आज हम इन सब के बारे में बात करेंगे। और अंत में मैं आप सभी से भी जानना चाहूंगा कि SEC के द्वारा ये जो एक्शन लिया जा रहा है वो सही है कि गलत है। सबसे पहले मैं आप सभी को ये जो चार मैटर बताया हूँ तो ये एक एक करके हम जानेंगे कि ये मैटर क्यों हुआ और SEC के द्वारा ये एक्शन क्यों लिया गया है। तो सबसे पहले मैटर के बारे में बात कर लेते हैं। Kraken exchange का जो अमेरिकी कस्टमर है उनको staking services देना बंद करना, ये किस वजह से हुआ? तो यहाँ पे US Security and Exchange Commission के ऑफिशियल आप ट्विटर अकाउंट पे भी आके देख सकते हैं, 9 फरवरी का अनाउंसमेंट है यहाँ पे, और इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे भी आके देख सकते हैं। तो यहाँ पे US Security and Exchange Commission के द्वारा बताया गया है कि जो Kraken exchange है उनका जो crypto assets staking as a service program है उसको ये रजिस्टर्ड नहीं किए हुए हैं, मतलब वो रजिस्टर्ड नहीं है। इस वजह से SEC ने ये एक्शन लिया है, इस सर्विस को यहाँ पे बंद किया जा रहा है और इन्होंने इसके ऊपर पेनाल्टी भी डाला है, लगभग थर्टी मिलियन डॉलर का, अ, Kraken exchange के ऊपर, अ, पेनाल्टी डाला, उसके बाद ये सेटलमेंट हो पाया। उसके बाद सेकंड मैटर Nexo Capital जो कि Crypto lending प्लेटफॉर्म है, ये, अ, इसका अनाउंसमेंट आता है 10 फरवरी को। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे US क्लाइंट के लिए अनाउंसमेंट होता है। इसमें बताया जाता है इनका जो अर्न इंटरेस्ट प्रोडक्ट है जितने भी, अ, US क्लाइंट हैं उनके लिए ये क्लोज किया जा रहा है। इनके ऊपर भी इसको रजिस्टर्ड न करने की वजह से SEC का इसके ऊपर एक्शन होता है और इसको बंद करवाया जाता है। तो ये सेटलमेंट होता है, इसमें लगभग 45 मिलियन डॉलर पेमेंट करना पड़ता है और ये बताते हैं कि 1 अप्रैल से जितने भी US क्लाइंट हैं उनको इनका जो ये सर्विस है प्रोवाइड करना बंद कर देंगे। थर्ड मैटर दोस्तों Paxos का है। Paxos एक leading regulator blockchain and tokenization infrastructure platform है। इनका जो Binance के stablecoin के साथ रिलेशनशिप था उसको इन्होंने ख़त्म करने का अनाउंसमेंट किया, मतलब busd को ये जो मिंट करते थे वो अब मिंट नहीं करेंगे। इसके पीछे रीजन ये था कि busd को एक Unregistered सिक्योरिटी माना जा रहा है। हालांकि SEC के थ्रू ये जो Unregistered सिक्योरिटी है इसको जारी रखने के लिए Binance के पास वेल नोटिस भी गया था, जो कि रेगुलेशन के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो एक अच्छा कदम था। लेकिन इसी बीच New York department of financial services का ये आदेश आता है कि Paxos को ये सर्विस देना बंद कर देना है और NYDFS के द्वारा इस कंपनी पे इन्वेस्टिगेशन भी चल रहा है। ये जो मैटर है ये बहुत ही ज़्यादा सीरियस है। इसके ऊपर अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करेंगे, मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा आखिर पूरा मैटर क्या रहा है। मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आप लोग को समझाने की बस कोशिश कर रहा हूँ। कुछ news दोस्तों निकल के आई, FCA takes action against unregistered crypto ATM operators in Leeds. तो यहाँ पे यूके में जितने भी Unregistered Crypto ATM है उनको भी क्लोज करने की बात चल रही है। तो ये कुछ मैटर थे दोस्तों जिसको मैंने आप लोग को बताया और SEC के द्वारा क्यों एक्शन लिया गया ये भी बताया। और आप सभी को मैं याद दिलाना चाहूँगा 2022 में जिस तरीके से FTX exchange, Terra Luna, BlockFi, Celsius ये सारे बैंक करप्ट हुए थे, तो इसमें जो भी यूजर्स थे जिनका भी इन्वेस्टमेंट था उनका अच्छे खासे लेवल पे लोगों को लॉस हुआ है, उनका पैसा वहाँ पे बर्बाद हुआ है। तो ये सब होने के पीछे SEC के ऊपर भी एलिगेशन लगाया गया है कि आखिर आप क्या कर रहे थे, आखिर ये सब चीज़ें आप लोग के सामने कैसे हुई हैं, इस तरह की बातें SEC के ऊपर लेके आई गई। यहाँ 8 फरवरी को SEC के द्वारा एक प्रेस रिलीज किया जाता है। यहाँ पे बताया जाता है today we are announce the division of examination 2023 priorities. यहाँ पे अगर आप जाके देखेंगे, इसको रीड करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कुछ इनके प्रायोरिटीज़ हैं, लेकिन यहाँ पे Crypto एसेट्स से भी रिलेटेड इनका 2023 में फोकस रहेगा। यहाँ पे इन्होंने बताया कि जितने भी Crypto फर्म है, crypto companies हैं, इन सब के ऊपर जो भी इलीगल चीज़ें चल रही हैं, जो भी Unregistered चीज़ें हैं, उन सब के ऊपर एक्शन लिया जाएगा, जिससे कि जो घटना 2022 में घटी है वो आगे से न घटे। और इनका फोकस पूरे जो Crypto फर्म है, crypto companies हैं, इन सब के ऊपर अपना फोकस बना के रखे हुए हैं और पूरी तरह से निगरानी कर रहे हैं कि वहाँ पे क्या चीज़ें सही हो रही हैं और क्या चीज़ें वहाँ पे गलत हो रही हैं। दोस्तों ये सारा मैटर है इस वीडियो में, SEC के द्वारा एक्शन क्यों लिया जा रहा है, जितने भी crypto companies हैं, आपका इसके ऊपर क्या विचार है आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्या ये सही कर रहा है कि गलत कर रहा है। एक चीज़ हमेशा से ध्यान रखिएगा, Crypto को जब भी रेगुलेट किया जाएगा तो वहाँ पर रूल्स और रेगुलेशन आएंगे जो कि थोड़े देर के लिए हम लोग को दिक्कत कर सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से स्कैम हो रहा है, जिस तरीके से स्कैम प्रोजेक्ट आ रहे हैं अपने Crypto मार्केट में, वो आने बंद हो जाएंगे। इन सब चीज़ों पे भी आप विचार जरूर करिएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस तरह के कंटेंट को बनाने के लिए टाइम बहुत ज़्यादा लगता है और यहाँ पे एफर्ट भी ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पे अगर आप लोग लाइक करते हैं तो हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, जिससे मुझे पता चलेगा कि आप लोग को इस तरह की वीडियो पसंद आ रही है और इस तरह की कॉन्टेंट और भी लाने की मैं कोशिश करूँगा। इस वीडियो में भी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।